लगातार अपनी फिल्मों से फैंस को दीवाना कर रहे bollywood के किंग खान शाहरुख खान फिर से अपनी एक शानदार फिल्म के साथ कमबैक कर रहे हैं। आपको बता दें कि कई दशकों से लगातार सुपरहिट फिल्मों के बादशाह ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर पठान और सुपरहिट जवान के बाद फिल्म डंकी लेकर के आ गए हैं। खास बात यह है कि इस बार शाहरुख खान की डंकी के साथ साउथ के सुपरस्टार प्रभास की एक फिल्म सालार भी रिलीज हो रही है। जी हाँ, इस बार क्रिसमस के मौके पर किंग खान के फैंस के साथ साथ पैन इंडिया स्टार प्रभास के फैंस को भी खुशखबरी मिलने वाली है। क्रिसमस पर शाहरुख खान और प्रभास की फिल्म आपस में टकराएगी। प्रभास स्टारर डंकी और शाहरुख खान सालार में शानदार क्लैश देखने को मिलेगा। साउथ इंडस्ट्री के फेमस कपल विघ्नेश शिवन और नयनतारा बीते साल पेरेंट्स बने थे। इस कपल के माता-पिता बनने पर देश भर में काफी हाहाकार मचा था, जिसका कारण था कि शादी के महज चार महीने बाद इस कपल ने सोशल मीडिया पर साझा किया था कि वो दो जुड़वा बच्चों के पेरेंट्स बन चुके हैं। ऐसे में आज ये कपल अपने जुड़वा बच्चों का पहला जन्मदिन मना रहे हैं। सलमान खान की फिल्म टाइगर थ्री के साथ स्पाई यूनिवर्स में वापसी करने के लिए तैयार हैं। एक्टर छह सालों के लंबे इंतजार के बाद एक बार फिर धमाकेदार एक्शन करते हुए दिखाई देंगे। टाइगर थ्री का इंतजार करना फैंस के लिए अब मुश्किल हो गया है। इसी बीच राहत देते हुए फिल्म का पहला वीडियो जारी कर दिया गया है। टाइगर एक सक्सेसफुल फ्रेंचाइजी है। वहीं टाइगर थ्री से पहले इस फ्रेंचाइजी के दो पार्ट थे। एक था टाइगर जो कि 2012 में आया था और टाइगर जिंदा है जो कि 2017 में रिलीज हो चुका है। इन दोनों ही फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर छप्पर फाड़ कमाई की थी और ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। अब ऐसी ही उम्मीद टाइगर थ्री से भी है। फिल्म को वाई आर एफ के पचासवें साल पूरे होने के मौके पर रिलीज किया जाएगा। चुनिंदा भारतीय फिल्मकार इंडिया में ठीक-ठाक फैन फॉलोइंग बनाने वाली एमी जैक्सन पिछले कुछ दिनों से ट्रोल हो रही हैं। जिस खूबसूरती के लिए एमी ने हमेशा से सुर्खियां बटोरी हैं, उसी ब्यूटी के लिए अब उन्हें ट्रोल किया जा रहा है। खासतौर पर भारतीय फैंस उनका नया लुक देख करके काफी ज्यादा चौंक गए हैं, हैरान हो गए हैं। उनके लुक को देख करके सोशल मीडिया पर काफी ट्रोल भी किया जा रहा है उनको। इसी के साथ ही अब वो इन सब चीजों से परेशान होकर के एक्ट्रेस ने ट्रोल को लेकर के जो ट्रोलर्स हैं उनको करारा जवाब दिया है। एक रिपोर्ट के अनुसार एमी ने कहा है कि मैं एक एक्टर हूं और अपने जॉब को सीरियसली लेती हूं। पिछले एक महीने से मैं यूके में एक प्रोजेक्ट की शूटिंग कर रही हूं। जो कैरेक्टर मैं प्ले कर रही हूं उसके लिए मुझे स्लिम होना पड़ता है, यानी कि पतला होना पड़ता है। अपना सौ परसेंट देना था मुझे। मुझे इसे लेकर के अच्छा रिस्पॉन्स भी मिल रहा है। खासतौर से वही बताया जा रहा है कि जो भारतीय जो फैंस हैं वो खासे नाराज दिख रहे हैं इस स्लिम ड्रीम लुक को देख करके। तो उन्होंने बोला है कि मेल को एक्टर्स को जब काम मिलता है, डिफरेंट रोल्स मिलते हैं तो लोगों को काफ़ी पसंद किया जाता है। वही जब स्त्री की बात आ जाती है, फीमेल एक्ट्रेस की बात आ जाती है, तो उसकी खूबसूरती को अगर ना देखा जाए, किसी और लुक को देखा जाए तो लोग पसंद नहीं करते हैं और उन्हें ट्रोल किया जाता है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही जो बेल आइकन है उसे हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि इन फ्यूचर में हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए। साथ ही News World India एक ऐप लॉन्च किया है जिसके जरिए जो आप हैं अपने आसपास की जो भी खबरें हैं, न्यूज़ हैं, आप उस ऐप पर अपलोड कर सकते हैं और आप भी बन सकते हैं समाज की आवाज़।